आप सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है इस नए वीडियो में। आज हम चर्चा करेंगे आस्क योर क्वेश्चन सीरीज के क्वेश्चन नंबर 61 की। आज का प्रश्न पूछा गया है रीना सूद जी के द्वारा। तो इनका प्रश्न है, suven pharma शेयर के बारे में भी जानकारी दीजिए प्लीज। रीना जी, सबसे पहले हम आपके बहुत आभारी हैं, आपने अपना प्रश्न पूछा है। हम आपको बताना चाहते हैं कि हमारे चैनल के करीब 15% से ज़्यादा व्यूअर्स फीमेल मेंबर्स हैं, तो हम बहुत प्राउड फील करते हैं कि हम आज इस टाइम पर कह सकते हैं गर्व से कि हमारे चैनल पर सिर्फ मेल कैंडिडेट नहीं, फीमेल कैंडिडेट भी व्यूअर करते हैं। साथ ही साथ में इस पर्टिकुलर सेगमेंट में जहां पर पहले male dominant NSE, BSE, stock exchange की बात होती थी, वहां पर महिलाएं भी आगे आकर अपना नॉलेज गेन कर रही हैं और साथ में कुछ पैसा भी कमा रही हैं। तो हम आपको बहुत प्रोत्साहन देते हैं और साथ में और भी जो कोई फीमेल कैंडिडेट्स हमारा चैनल देख रही हैं उन सब का हम तहे दिल से स्वागत करते हैं। अपने क्वेश्चन पूछते रहिए, हम जैसे जैसे टाइम मिलेगा उन क्वेश्चन का आंसर करने की कोशिश करेंगे। तो आज का प्रश्न हम बात करते हैं इन जेनरिक suven pharma के बारे में हम एनालिसिस करेंगे। तो सबसे पहले कंपनी के पोर्टफोलियो को देखेंगे, फंडामेंटल एनालिसिस करेंगे और देखेंगे कंपनी की क्या स्ट्रेटजीज हैं, किस तरह से काम करती हैं ये, और उसके बाद में इसका Technical analysis के द्वारा बताएंगे कि क्या इसका बाय रिकमेंडेशन है, अगर है तो किस लेवल पर बाय करना चाहिए और इसका लॉन्ग टर्म का क्या टारगेट रहेगा। हम शॉर्ट टर्म का एनालिसिस कम करते हैं, हम लोग लॉन्ग टर्म के रिकमेंडेशन शेयर को ज़्यादा करते हैं। तो इसके चलते हुए आइए चले के सबसे पहले इसके मार्केट कैपिटलाइजेशन को देखा जाए। तो अगर इसकी मार्केट कैपिटलाइजेशन देखें, सुवन फार्मास्यूटिकल की मार्केट कैप करीब करीब 10,000 करोड़ के आसपास की है, जिसका मतलब यह है कि ये pharma sector में मिड कैप कंपनी है। तो जब भी आप किसी कंपनी में इन्वेस्ट करें आपको ये ध्यान रखना है, अगर लार्ज कैप कंपनी है तो उसमें आप थोड़ा ज़्यादा इन्वेस्ट कर सकते हैं, पर मिड कैप और स्मॉल कैप में आपको रिलेटिवली स्मॉलर इन्वेस्टमेंट करना है। इसकी फेस वैल्यू एक रुपए की है और ये मार्केट शेयर में 390 रुपए का शेयर है। डिविडेंड देते हैं 500% का, पर यील्ड केवल 1% रह जाती है, तो यील्ड की दृष्टि से अच्छा नहीं होगा। अगर आप लॉन्ग टर्म की दृष्टि से देख रहे हैं तो ग्रोथ की दृष्टि से बहुत अच्छा स्टॉक होगा। हम बताएंगे क्यों कह रहे हैं ये बात, क्योंकि ये एक मिड कैप कंपनी है तो red flag, five by five rule, simple equation. अगर आप किसी भी मिड कैप कंपनी में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो आपको मिनिमम 5 मिड कैप या स्मॉल कैप कंपनी में इन्वेस्ट करना होगा। सिंपल एक में नहीं काम चलेगा। उसका रीजन यह है, अगर एक काम नहीं करती है तो आपके एटलीस्ट 4 इंजन ग्रोथ आपके चलते रहेंगे, वो जो एक टाइम पे काम ना करे उसका मोमेंटम कैरी कर फॉरवर्ड कर सकते हैं, तो आपका पोर्टफोलियो में ज़्यादा वेरिएंस नहीं होगा अगर कोई ज़्यादा काम नहीं करता है, नेगेटिव हो जाता है। और दूसरा 5 का मतलब है कि आपको मैक्सिमम 5% कैपिटल इन्वेस्ट करनी है अपनी इस शेयर में।
अब अगर देखें इसकी की इंफॉर्मेशन, तो जो इसकी सबसे अच्छी इंफॉर्मेशन है, बोनस की डेट्स आई थी, तो बोनस की डेट का आपको पता ही होगा इसके बारे में। तो उसकी डिटेल चलते हुए आगे क्या होता है कि लॉन्ग टर्म के लिए स्टॉक क्यों खरीदा जाता है। जब स्टॉक की वैल्यू कम हो जाती है, प्राइस कम हो जाता है, तो स्मॉल इन्वेस्टर उसमें आके डेफिनेटली इन्वेस्ट करना चाहते हैं। तो बोनस कर देते हैं, स्प्लिट कर देते हैं या फिर राइट इशू कर देते हैं। तो उसके चलते हुए टैक्स बेनिफिट भी मिलता है और आपको नए इन्वेस्टर भी उसमें अट्रैक्ट होते हैं। तो इस वजह से स्टॉक की वैल्यूएशन बढ़ जाती है। ये कंपनी का एक प्राइमरी स्ट्रेटजी रहता है। अब अगर इस कंपनी का हम लोग यहाँ पर एक चार्ट देखें तो आपको सबसे पहले लॉन्ग टर्म का चार्ट दिखाने की कोशिश करेंगे। तो देखिए, अगर आप इसका वन मंथ का चार्ट देखेंगे तो जब इसने शुरू किया था अपना काम करना यहाँ पर, तो देखिए मार्च में इसकी प्राइस था करीब करीब 86 रुपीस का। तो मार्च से, ये कोविड के बाद से जब इसने इसने अपना काम करना शुरू किया है, हर मंथ ऑन मंथ एक बड़ी ग्रीन कैंडल बनी है। और अभी जो इसका लो बना था करीब करीब 86 87 का, वो अभी यहाँ पर हाई इसने पिछले महीने में ही करीब 414 का बना के अभी 319 है। तो ग्राफ में तो कोई भी डाउट नहीं है, किसी को भी दिखाएंगे तो क्लियर कट बहुत अच्छी कंपनी डिमांड के थ्रू चल रही है। और वॉल्यूम में भी देखेंगे तो करीब करीब सोलह, पंद्रह सोलह मिलियन का एवरेज है पिछले दो तीन महीने में। तो काफी हेल्दी वॉल्यूम के साथ में ग्रो कर रही है कंपनी। अब अगर सुपर ट्रेंड का इंडिकेटर देखें तो सुपर ट्रेंड के बेसिस पर आपको पता लग जाता है कि आगे आने वाले टाइम के लिए स्टॉक का क्या व्यू रहेगा। तो स्टॉक ने शुरू से ही सुपर ट्रेंड ने इसको बाय सिग्नल दिया है। आपने कहीं पे भी इसको देखा होगा तो कहीं से भी खरीद सकते थे। आपने सौ रुपये पे खरीदा होता, फिर कुछ टाइम डेढ़ सौ पे रहा, फिर उसके बाद ढाई सौ हुआ, उसके बाद फिर साढ़े तीन सौ हुआ, अभी थ्री हंड्रेड नाइन्टी के आसपास चल रहा है। So it is a very good technical sign from super trend perspective कि आगे स्टॉक मार्केट्स को रिवार्ड कर रहा है। उसका रीजन भी है, हम समझाएंगे। तो अगर देखें इनकी वेबसाइट को, तो इनके पास में api का स्पेसिफिक सेगमेंट है जिसके थ्रू वो आगे बहुत अच्छी तरह से pharma मेडिसिन में ग्रो कर सकते हैं अपना। रिसर्च एंड इनोवेशन उनकी की स्ट्रेटजी है, जिसके चलते हुए आगे आने वाले टाइम में कोई भी वैक्सीनेशन की ज़रूरत होगी या कोई भी मेडिसिन रिक्वायरमेंट होगी ह्यूमन रेस को, तो they will be in the position to serve it better. तो देखिए, जैसा हमने बताया, API stands for active pharma ingredient, वो खुद भी उसको प्रोड्यूस करते हैं और साथ में इसको आउटसोर्स भी कर देते हैं, उसको सेल भी कर देते हैं ताकि दूसरी कंपनी भी इसको बना सके। इंटरमीडिएट्स भी बनाते हैं और साथ में इनकी रिसर्च और इनोवेशन की टीम बहुत ही ज़बरदस्त है। अपने एम्प्लॉयज़ का बहुत अच्छी तरह ध्यान रखते हैं, जिसकी वजह से वो जी जान लगा देते हैं अपना रिजल्ट को प्रोड्यूस करने के लिए, जिसपे उनको रिसर्च एनालिसिस करना है। हमने इसका क्वार्टर वन का रिजल्ट पूरा डिटेल स्टडी किया है, उसकी समरी आपको बताते हैं अभी। अगर देखें तो सेल्स का जो नंबर है वो 238 करोड़ का है, जो कि देखिए कंटिन्यूअसली बढ़ रहा है। यहाँ पर 250 के बाद में थोड़ा कम हुआ था 178, फिर 184 और जून में जाकर 184 के बजाय 234 हो गया है। उन्होंने अपने एक्सपेंडिचर को भी कंट्रोल करके रखा हुआ है, 133 के आसपास उनका करोड़ का एक्सपेंडिचर है। और देखिए सबसे अच्छी बात यह है इंटरेस्ट बहुत कम है, interest to earning ratio almost negligible है। 3 करोड़ का इंटरेस्ट देना पड़ता है फॉर अर्निंग ऑफ 110 करोड़, जो कि एक रीजनेबली बहुत बढ़िया कंपनी मानी जाएगी। ऑलमोस्ट डेप्ट फ्री कह सकते हैं आप इस कंपनी के रेफरेंस में अगर देखा जाए, 3 करोड़ का इंटरेस्ट दे रही है। तो यहाँ पर देखेंगे नेट प्रॉफिट जो है वो 81 करोड़ के आसपास है। देखिए 50 करोड़, 50 करोड़, फिर ऑलमोस्ट 80 करोड़। तो जून के मंथ में बहुत अच्छा रिजल्ट दिखाया है। मार्च से उन्होंने जब ये मार्केट शुरू हुआ है इनका लिस्टिंग होना, तब से अब तक इसने ऑलमोस्ट 30-60% के आसपास ग्रोथ दिखाया अपने प्रॉफिट में। तो शेयर भी उसी हिसाब से काम करते हैं। आगे का फ्यूचर आउटलुक देखते हैं। pharma कंपनी बहुत अच्छी काम कर रही है इस सेक्टर में। अगर आपको बताएं एक स्टैटिस्टिक्स हमने जो हमारी टीम ने रिसर्च की है वो बताया है कि pharma sector ने पिछले चौदह पिछले चार साल में करीब करीब 15% का रिटर्न दिया है एनुअल बेसिस पर। मार्केट से ज़्यादा रिटर्न pharma sector ने दिया है। पर pharma sector का प्रॉब्लम क्या है कि ये सेक्टर एक लॉन्ग पीरियड के लिए डल फेज में पड़ा हुआ था। कोई भी कंपनी उठा लीजिए, लॉन्ग टर्म का चार्ट देखेंगे तो बहुत डल फेज था उसके लिए। ऐसा होता है pharma sector में, ये सेक्टोरियल, ये टाइम टू टाइम लीड करता है सेगमेंट को, हमेशा लीड नहीं करता है मार्केट को। तो अभी ये जो मार्केट में रिकवरी आ रही है led by pharma industry, pharma sector, इसकी वजह से ये बहुत अच्छा है। कोविड इसके लिए पॉजिटिव है, यहाँ से कोविड के चलते हुए इनकी रिजल्ट्स बहुत अच्छे आ रहे हैं, मेडिकल रिक्वेस्ट बढ़ती जा रही है, तो उस हिसाब से आगे के लिए इसका आउटलुक बहुत अच्छा बन रहा है। अब अगर देखें कुछ और टेक्निकल पैरामीटर इसके साथ में, तो हम एक स्टडी ऐड करते हैं बुलिंजर बैंड, जिससे जो one of our favourite study है, अगर उसको देखेंगे तो एक रीजनेबल बुलिंजर बैंड बना रहा है। कुछ टाइम के लिए एक्सपेंड करता है, फिर उसके बाद में रीजनेबल रिट्रेस करके फिर ऊपर जाता है, फिर रीजनेबल रिट्रेस करके जाता है। ऐसा नहीं कि एकदम ताबड़तोड़ चला गया और फिर वहां से वापस ही नहीं आया है, और या फिर आया है तो नीचे गिर गया है। तो रीजनेबल जो ग्रोथ दिख रही है, फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी की जो ग्रोथ दिखती है चार्ट पर, वो आप चार्ट पर भी बता सकते हैं कि ये रीजनेबल ग्रोथ है, रीजनेबल मोमेंटम है इसका यहाँ से आगे, क्योंकि मार्केट बढ़ रहा है तो स्टॉक भी बढ़ेगा। अब कुछ और पैरामीटर है हमारे पास में जो हम जिसके थ्रू एनालिसिस कर सकते हैं। एलिगेटर इंडिकेटर एक बहुत अच्छा पैरामीटर है। अगर देखिए शुरू से एलिगेटर इंडिकेटर ने क्लियर कट बाय सिग्नल दिया हुआ है, ग्रीन बार हमेशा ब्लू बार के ऊपर है। अब शॉर्ट टर्म का अगर देखना है तो हमारी एक स्टडी होती है मैकडी। तो अगर आप देखें मैकडी के रेफरेंस में आप देखिए इसने कई बार क्रॉस करने की कोशिश की। हम थोड़ा शॉर्ट करके दिखा रहे हैं आपको ताकि आपका नियर टर्म का देखें। तो यहाँ से देखिए, यहाँ पर बाय सिग्नल दिखाया है इसने, कुछ टाइम बाय रहा, फिर उसके बाद में फिर बाय रहा। अच्छी बात यह है कि हमेशा मोमेंटम पॉजिटिव रखा है इसने, मोमेंटम नीचे नहीं गया है, यहाँ पर नेगेटिव नहीं गया है। और अभी कुछ दिन के लिए इसमें नेगेटिव चल रहा था, पर आज की जैसी कैंडल बनी है, हो सकता है आगे जाके इसको क्रॉस कर ले, क्योंकि अभी काफी मोमेंटम से चल के आया है, तो यहाँ पर थोड़ा सा सस्ताना भी इसको अच्छा लगता है। अब अगर 15 मिनट का चार्ट का देखें, आज की जो स्पेसिफिक प्रक्रिया हुई है, मार्केट आज बहुत अच्छा पॉजिटिव खुला था, तो इसने भी पॉजिटिव खुल के रिस्पॉन्स दिखाया। दोपहर में थोड़ा सा शॉर्ट कवरिंग, शॉर्टिंग हुई थी मार्केट पे, इसने भी दिखाया, पर बाद में जाते जाते इसने बहुत अच्छा ग्रोथ दिखाया, करीब 3% से ज़्यादा अपना ग्रोथ दिखाया है यहाँ पर। तो अब इसमें क्या एडवांटेज है आपको इस, इस कंपनी के साथ में, तो अगर देखा हमने, आपने, हमने आपको सब कुछ दिखाया है, टेक्नोलॉजी टेक के बेसिस पर एक टेक्निकल ट्रेंड जो है इसका अपसाइड चल रहा है, क्योंकि pharma sector itself is growing, तो ये टेक्निकल ट्रेंड भी उसी को रिफ्लेक्ट कर रहा है यहाँ पर। दोस्तों हम लोग निफ्टी और बैंक निफ्टी की एक्टिव सर इंट्राडे सर्विस प्रोवाइड करते हैं। अगर आपको ये सर्विस चाहिए तो आप हमें मेल कर सकते हैं। फ्यूचर ऑप्शन की ट्रेडिंग है और इसके साथ में आपको stock market learning and mentoring भी मिलेगा। अब अगर प्रमोटर स्टेक होल्डिंग देखी जाए तो 60% प्रमोटर की होल्डिंग है, एफआईआई के पास 4% की होल्डिंग है, डीआईआई में इसमें म्यूचुअल फंड ने 2% की होल्डिंग की हुई है, अदर्स आप और हम जैसे लोग करीब करीब 24% की होल्डिंग रखे हुए हैं, जो कि एक बहुत अच्छी होल्डिंग है। आप कंटिन्यू टू होल्ड इट। अब हम कंक्लूजन पे आते हैं इसके और फिर बताएंगे आपको लेवल क्या करने हैं। देखिए तो pharma sector में डेफिनेटली अभी पिछले 3 क्वार्टर से बहुत तेज ग्रोथ आई है और आगे आने वाले 2 से 3 क्वार्टर में भी इसकी ग्रोथ रहेगी, क्योंकि कोविड का इंपैक्ट काफ़ी ज़्यादा है, मेडिसिन सेक्टर में काफ़ी ज़्यादा रिकवरी की ज़रूरत है। तो यहाँ पर ग्रोथ बहुत अच्छी रहेगी और स्टॉक मार्केट फ्यूचर आउटलुक देखता है, आगे आने वाले 2-3 क्वार्टर का रिवार्ड बहुत जल्दी दे देगा। तो इसमें शॉर्ट टर्म में भी मोमेंटम है और लॉन्ग टर्म के लिए भी ये अच्छा स्टॉक रहेगा। पर एक चीज़ का ध्यान रखना दोस्तों, अगर ये pharma sector किसी तरह से डल फेज में जाता है तो फिर हो सकता है 6-7 साल के लिए वो डल फेज में रही। This is the by sheer nature of pharma sector. तो आपको अगर 10 साल के लिए इन्वेस्ट करना है तो आपको इस, इस स्टेटमेंट से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। पर अगर आप देख रहे हैं कि आपको 6 महीने में इन्वेस्ट करना है या 6 महीने के लिए इन्वेस्ट करना है या 1 साल के लिए इन्वेस्ट करना है, तो आप हो सकता है थोड़ा कम परसेंटेज करें, इवन 2% करें इसमें invest. This is the one advice we want to give it. दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना और प्लीज कंसल्ट फाइनेंशियल एडवाइजर। अब अगर टारगेट की बात की जाए, हमारे हिसाब से suven pharma का टारगेट अगले 3 सालों के लिए 850 है, पर किस लेवल पर एंट्री करेंगे वो एक मिलियन डॉलर क्वेश्चन है, वो हम आपको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं यहाँ पर। तो देखिए अब हम इसको डेली चार्ट पर चलते हैं और आपको बताते हैं कि आप कहाँ कहाँ लेवल पर इसको बाय कर सकते हैं। सारा का सारा क्वांटिटी मार्केट लेवल पर मत बाय कीजिएगा, please do not buy everything at a same market price. हम इसकी स्ट्रेटजी बताएंगे आपको, 3 लेवल स्ट्रेटजी, जैसा हम हमेशा बोलते हैं। First you need to buy at two hundred, three hundred and sixty five rupees. Second quantity you will be buying around 320 rupees. So these are the two levels which we are hope <coughs> expecting and hoping that you will get it very soon. Third quantity which we may, which you may or may not get is around 270 rupees, but you need to keep the funds handy for you to buy that. तो If you have 10,000 rupees to be invested, buy for 3,300 at 365 rupees, another 3,300 at 320 rupees, and the last 3,400 at 270 rupees. That way you can manage your average cost reasonably. और अगर किसी वजह से मार्केट में नी जर्क रिएक्शन आता है अगले वाले दो महीनों में, तो आपको तीनों क्वांटिटी मिल सकती है, तीनों लेवल मिल सकते हैं अभी यहाँ पर। पर लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट थोड़ा डिफरेंट स्ट्रेटेजी होता है। अगर कोई डिटेल क्वेश्चन है इसके बारे में पूछना है तो आप कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं, but this is the strategy which we are recommending. Price target 850 in next two and half to three years. दोस्तों अपना समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Based on your Google profile and your search history, these are the four videos what we have been found with the help of Google. The bottom rightmost one is based on technical part and the top left corner is based on the stock market learnings, one of the favorite video from our channel. Rest of the videos you can see accordingly whichever one you want to watch, and I hope you would like our channel. If there is any positive or negative feedback, please put it in a comment box. जो भी कोई फीडबैक हो कमेंट बॉक्स में डालिए। धन्यवाद, जय हिंद, आपका दिन मंगलमय हो। Bye guys.